स्वागत है आप सभी का BSE and NSE ADDA में। आइए हम लोग पहले एनालिसिस कर लेते हैं आज की अपनी intraday ट्रेड्स का और उसके बाद देखेंगे कि कल के लिए किस स्टॉक को चुना है। जैसा कि दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं, आज की मार्केट में कोई भी क्लियरिटी नहीं थी, कभी ऊपर जा रही है, कभी नीचे आ रही है, फिर ऊपर जा रही है। तो इस तरह से उन लोगों ने भी आज लॉस किया जो डेली प्रॉफिट बुक करते हैं। तो अगर आज किसी का स्टॉप लॉस हिट हुआ है तो कोई बात नहीं दोस्तों, आगे के लिए अपना स्ट्रेटेजी बनाइए और रूल्स को फॉलो करिए, कल ट्रेड डालिए। आज का हमारा पहला स्टॉक था अमर राजा बैटरीज का। इसे बाय करना था चार सौ सत्तानवे पर और पहला टारगेट 500 का और शॉर्ट सेल करना था इसे 488 पर। अब जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यह स्टॉक ओपन हुआ था 500 पर। तो दोस्तों इस तरह से इस स्टॉक में बाय साइड का ट्रेड हमारी कैंसिल हो गई थी और उसके बाद आपको इसे शॉर्ट सेल करना था 488 पर। अब जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, इस स्टॉक ने आज लो मारा है चार सौ छियासी पॉइंट दो पाँच का और किसने क्लोज हुआ है चार सौ नवासी पॉइंट आठ का। तो दोस्तों इस तरह से इस स्टॉक ने अपने शॉर्ट सेल साइड के अपने सेल के पॉइंट को ट्रिगर किया, लेकिन टारगेट को नहीं अचीव किया है। मार्केट की कंडीशन ही ऐसी थी कि साइडवेज हो गया, थोड़ा सा ऊपर गया, फिर नीचे आ गया और फिर एक चैनल पैटर्न में ट्रेड करने लगा। तो दोस्तों इस तरह से इस स्टॉक में आपको थोड़ा सा लॉस हुआ होगा या फिर आपको कॉस्ट टू कॉस्ट बाहर निकलने का मौका जरूर मिला होगा। और आज का हमारा दूसरा स्टॉक था भारती एयरटेल का। इसे बाय करना था छः सौ बानवे पर और शॉर्ट सेल करना था छः सौ उन्यासी पर। अब जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यह स्टॉक ओपन हुआ था छः सौ नवासी पॉइंट दो पाँच का और ये वहीं से नीचे गिरना शुरू हुआ और इसने लो मारा है छः सौ पचहत्तर पॉइंट आठ पाँच का। तो दोस्तों इस तरह से इस स्टॉक में भी आपको बाय साइड की ट्रेड नहीं मिली होगी क्योंकि ये स्टॉक अपने बाय साइड वाले पॉइंट पर नहीं पहुंच पाया था। लेकिन इस स्टॉक में आपको शॉर्ट सेल करने का मौका मिला था, यानी कि इसे शॉर्ट सेल करना था छः सौ उन्यासी पर और इस स्टॉक ने आज लो मारा है छः सौ पचहत्तर पॉइंट आठ पाँच का। ये लगभग लगभग अपने टारगेट वन के पास में आ गया था, लेकिन दोस्तों इसने अपने टारगेट वन को भी अचीव नहीं किया। जैसा कि पिछली ट्रेड में आपने देखा, आज मार्केट की कंडीशन जैसी थी, इसमें भी सेम टू सेम चीज़ हुई, मार्केट साइडवेज हो गई और एक ना ऊपर साइड ब्रेकआउट हुआ और ना ही नीचे साइड में प्रॉपर ब्रेकआउट हुआ। तो इस स्टॉक ने आज क्लोज किया है छः सौ अठहत्तर पॉइंट दो पर। तो इस तरह से दोस्तों इस स्टॉक में भी आपको लॉस नहीं हुआ होगा। अगर आपने इसको शॉर्ट सेल किया होगा छः सौ उन्यासी पर, तो इस स्टॉक ने आज क्लोज किया है छः सौ अठहत्तर पॉइंट दो पर। तो अगर आपने लॉस बुक भी किया होगा तो बहुत ही थोड़ा सा, या फिर कॉस्ट टू कॉस्ट आपको बाहर निकलने का मौका जरूर मिला होगा इस स्टॉक में।
तो चलिए दोस्तों, अब हम लोग देख लेते हैं कि कल के लिए किस स्टॉक को चुना है। कल का हमारा intraday का स्टॉक रहने वाला है कॉनकोर का। आप चाहें तो अपनी intraday की ट्रेड भी इस स्टॉक में डाल सकते हैं। इसे बाय किया जा सकता है 978 पर पहला टारगेट, 981 का दूसरा टारगेट, 988 का। अगर यही नीचे गिरना शुरू होता है तो इसे शॉर्ट सेल किया जा सकता है। 963 पर पहला टारगेट 960 का, दूसरा टारगेट 953 का। और इस स्टॉक में दोस्तों स्टॉप लॉस रहेगा 4 पॉइंट का। तो बहुत ही अच्छे से trading करिए, प्रॉपर स्टॉप लॉस को फॉलो करिए, यानी कि ट्रेड लेने के बाद सबसे पहले स्टॉप लॉस को लगाएं और उसके बाद टारगेट का वेट करें। टारगेट अचीव हो जाने के बाद मिनिमम प्रॉफिट सबसे पहले बुक कर लें, यानी टारगेट, टारगेट 1 का प्रॉफिट जरूर बुक कर लें। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं, आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। और अगर आपको अपना डीमैट अकाउंट खुलवाना है, अपना या अपनी फैमिली मेम्बर्स में से किसी का या अपने फ्रेंड का, तो नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में zerodha का लिंक दिया है, आप उस पर क्लिक करके अपना डीमैट अकाउंट खुलवा सकते हैं और नेक्स्ट डे से मेरे साथ trading शुरू कर सकते हैं। आप सभी से कल फिर मुलाकात होगी इसी समय पर, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।